नमस्ते साथियों, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। एंड ये न्यूज़ उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छी खबर है जो कि रेलवे का एग्जामिनेशन दे चुके हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं न्यूज़ का टाइटल है, एक दो सप्ताह में रेलवे देगा 1.45 लाख नौकरियां वैष्णव। कहा रेलवे के निजीकरण की मंशा नहीं, 300 स्टेशन बनाएंगे विश्व स्तरीय। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जागरण टीम लखनऊ, आज का न्यूज़पेपर है, उसमें न्यूज़ पब्लिश हुई है। रेलवे सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने शनिवार को वाराणसी में कहा कि हाल ही में संपन्न हुई Railway Bharti परीक्षा के तहत एक या दो सप्ताह में 1.45 लाख लोगों को नौकरी दी जाएगी। बीते आठ वर्षों में रेलवे ने 3.45 लाख लोगों को रोजगार दिया है। अहमदाबाद मुंबई रूट पर बुलेट ट्रेन का कार्य गति पर है। वाराणसी नई दिल्ली के बीच बुलेट ट्रेन चलाने की परिकल्पना भी साकार की जाएगी। रेल मंत्री बीएचयू के कृषि शताब्दी प्रेक्षागृह में आयोजित थिंक इंडिया के चौथे राष्ट्रीय अधिवेशन को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने रेलवे और टेलीकॉम सेक्टर में सौ इंटर्नशिप शुरू करने की घोषणा भी की और इसके लिए थिंक इंडिया समिति से प्रस्ताव मांगा। प्रधानमंत्री के भाषण का उल्लेख करते हुए कहा कि हमें माइंड नहीं माइंडसेट बदलना है। अमृतकाल दो हज़ार सैंतालीस तक विश्व में भारत की अलग पहचान होगी। रेलवे ने कवच टेक्नोलॉजी तैयार की है, इससे एक ट्रैक पर आमने सामने आने वाली ट्रेनें नहीं टकराएंगी। तो साथियों ये है आप सभी के लिए बहुत अच्छी खबर। तो यहाँ पर एक दो सप्ताह में 1.45 लाख नौकरियां दी जाने की बात कही जा रही है। मतलब कि जो स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन दे चुके हैं उनको नौकरी देने की बात यहाँ पर कही गई, कोई नई भर्ती की बात यहाँ पर नहीं की गई है। ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए। अगर आप इस न्यूज़ को ध्यान से पढ़ते हैं और समझते हैं तो आपको यही जानकारी प्राप्त होगी। ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट के लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहिए। पॉलिटेक्निक एंड रेलवे से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे। धन्यवाद साथियों, जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाइएगा, जिससे आपको ऐसे इंपॉर्टेंट अपडेट मिलते रहें। ठीक है, और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए।